इस वक्त की दोस्तों तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं दोस्तों, जहाँ पर एक एक करके चलेंगे तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएँगे, इसलिए लगातार हमारे साथ आगे इसी वीडियो में दोस्तों बने रहिएगा। तो वहीं दोस्तों खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी इंडिया गठबंधन और Rahul Gandhi के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा हैशटैग वी सपोर्ट इंडिया। पहली बड़ी खबर बताते चलें, CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने संभाल लिया है मोर्चा, दे दिया है सरकार को बड़ा झटका। जी हां दोस्तों, खबर बताते चले आप लोगों को यहां पर CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के तौर पर एक साल पूरा होने पर ऐतिहासिक आदेश जारी किया है, जिसके बाद कई सांसदों और विधायकों की सदस्यता तक जा सकती है। आप लोगों को बताते चले सांसदों विधायकों पर इक्यावन सौ पचहत्तर मामले दर्ज हैं, कई पांच पांच साल से पेंडिंग है। CJI का सख्त आदेश, स्पेशल कोर्ट बिठाओ, कुछ भी करो लेकिन एक साल में इन सभी मामलों को निपटाओ। सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट को अपने अपने राज्यों में निर्वाचित पार्षदों, सांसदों और विधायकों के खिलाफ लंबित मामलों के शीघ्र निपटान के लिए स्वतः संज्ञान कार्रवाई शुरू करने का निर्देश दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इन अदालतों के मुख्य न्यायाधीशों को मामले के निपटारे की निगरानी करने के लिए भी यहां पर CJI डीवाई चंद्रचूड़ की तरफ से कहा गया है। बताते चलें आप लोगों को यहां पर देश भर में जो आंकड़े सामने निकल के आए हैं कि सांसदों और विधायकों के खिलाफ इक्यावन सौ पचहत्तर मामले अभी भी लंबित हैं, जिनमें से यहां पर कई तो पांच वर्ष से भी पुराने मामले हैं। वे मामले लगातार अटके रहते हैं, जिसके कारण अब यहां पर CJI भड़के हैं। ये यहां पर दोस्तों मामला सामने निकल के आया है। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। छत्तीसगढ़ में पहले चरण का मतदान संपन्न हो चुका है। 20 सीटों पर भाजपा को अपनी हार साफ तौर पर दिख रही है, इसलिए भाजपा अब साम दाम दंड भेद हर चीज का इस्तेमाल कर लेना चाहती है। चुनाव के अंदर स्पेशल प्लेन में नोटों से भरे बक्से ला रही है बीजेपी। ईडी सीआरपीएफ की भी चेकिंग हो, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आरोप लगाया है। जी हां दोस्तों, पहले चरण के बाद से ही कांग्रेस दावा कर रही है कि राज्य के अंदर कांग्रेस की सरकार बन रही है और पहले चरण की जो 20 सीटें हैं उनमें से ज्यादातर सीटें कांग्रेस पार्टी जीत रही है। छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव के लिए दूसरे चरण की वोटिंग से पहले कांग्रेस के नेता और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के बयान ने राजनीतिक माहौल गरमा दिया है। मुख्यमंत्री ने बीजेपी पर स्पेशल प्लेन के जरिए बक्सों में भरकर के पैसे लाने का आरोप लगाया है। उन्होंने ईडी और सीआरपीएफ को भी सवालों के घेरे में रखा है। भूपेश बघेल का कहना है कि इन वाहनों की भी चेकिंग की जाए और यहां पर चुनाव आयोग को सक्रिय होना चाहिए दूसरे चरण के मतदान से पहले। ये यहाँ पर भूपेश बघेल ने बड़ी मांग की है। दोस्तों देख सकते हैं भाजपा राज्य के अंदर पैसे का खेल करने के लिए तैयार है। इसके साथ ही एक और बड़ी खबर बताते चलें, छत्तीसगढ़ में यहाँ पर पहले चरण का ही मतदान हुआ है कि बीजेपी नेताओं की कुटाई शुरू हो गई है। भाजपा के प्रत्याशी ब्रजमोहन के साथ में मारपीट की गई है। जी हाँ दोस्तों, जनता अब बीजेपी प्रत्याशियों को खदेड़ने लगी है। छत्तीसगढ़ में दूसरे चरण के चुनाव से पहले ही राजधानी में राजनीति गरमाने लगी है। पूर्व मंत्री और रायपुर दक्षिण से भाजपा के प्रत्याशी ब्रजमोहन अग्रवाल के साथ में यहाँ पर वहाँ पर मौजूद जनता ने धक्का मुक्की और मारपीट भी की है। बीजेपी प्रत्याशी को वहाँ पर मौजूद जनता ने कूट दिया। बताते चले यहाँ पर बीजेपी के प्रत्याशी जनता के बीच में जा रहे थे, डोर टू डोर कैंपेन कर रहे थे, लेकिन उनको लेकर के जनता के बीच में जबरदस्त गुस्सा था, भाजपा को लेकर के भी गुस्सा था, जिसके बाद यहाँ पर जनता बेकाबू हो गई और उनके साथ में मारपीट की है और यहाँ पर उनको उल्टे पांव खदेड़ा भी है। ये यहाँ पर दोस्तों जमीनी स्तर पर भाजपा की यहाँ पर स्थिति हो चुकी है छत्तीसगढ़ के अंदर। अपनी राय भी दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। सुप्रीम कोर्ट को मिले हैं तीन नए जज। CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने दिलाई है उन तीन जजों को शपथ। खबर बताते चलें, CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने सुप्रीम कोर्ट के जज के रूप में हाई कोर्ट के तीन मुख्य न्यायाधीशों को शपथ दिलाई है। इसी के साथ अब कोर्ट में चौंतीस न्यायाधीशों की पूर्ण क्षमता यहां पर पूरी हो गई है। अब पूर्ण क्षमता के साथ में सुप्रीम कोर्ट काम करेगा। दरअसल दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम जब भी सुप्रीम कोर्ट के लिए नए जजों की सिफारिश करता है तो मोदी सरकार उन फाइलों को अटकाए रहती है, लेकिन हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने जमकर के फटकार लगाई थी मोदी सरकार को और कहा था कि हमें सख्त एक्शन लेने के लिए मजबूर मत कीजिए। जिसके बाद देख सकते हैं कि अब CJI की फाइलों को क्लियर किया गया है, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट को तीन नए जज यहाँ पर मिले हैं और डीवाई चंद्रचूड़ ने उनको शपथ भी दिलाई है। तो वहीं एक और बड़ी अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। Rahul Gandhi लगातार छत्तीसगढ़ से लेकर के मध्य प्रदेश और तेलंगाना में चुनावी रैलियां करते हुए नजर आ रहे हैं। इसी क्रम में Rahul Gandhi अब यहां पर कुछ ज्यादा ही एक्टिव नजर आ रहे हैं चुनावी प्रचार में। अब तो दिन में यहां पर छह से सात रैली करते हुए Rahul Gandhi नजर आ रहे हैं। बताते चले इसी क्रम में Rahul Gandhi मध्य प्रदेश पहुंचे, जहां पर उन्होंने जबरदस्त तरीके से भाजपा सरकार को घेरा है और कहा कि देश का सबसे बड़ा नुकसान हिंसा और नफरत से होता है। आपकी मदद से मैंने भारत जोड़ो यात्रा की, क्योंकि मैं मोहब्बत की राजनीति करना चाहता हूं, नफरत की नहीं। Rahul Gandhi ने रैली को संबोधित करते हुए आगे कहा है कि मैं देशभक्त हूं, इसलिए मुझे पता है कि नफरत से देश कमजोर होता है, इसलिए मैंने नारा दिया नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोल रहा हूं और इस बार तो पांचों राज्यों के अंदर मोहब्बत की दुकान खुल रही है। मध्य प्रदेश से राजस्थान से लेकर के तेलंगाना, छत्तीसगढ़ और मिजोरम तक कांग्रेस सरकार बना रही है, मोहब्बत की दुकान खुल रही है, Rahul Gandhi ने दावा किया है। दोस्तों अगर आप लोग भी Rahul Gandhi के दावे से सहमत हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं।
बीजेपी को जब भी हार सामने दिखती है तो सीबीआई, ईडी और चुनाव आयोग मदद के लिए आगे आ जाते हैं। संजय राउत ने जोरदार हमला बोला है बीजेपी सरकार पर। उद्धव ठाकरे गुट के नेता संजय राउत ने तीखा हमला बोलते हुए आरोप लगाया है कि जब भी केंद्र में सत्तारूढ़ बीजेपी को चुनावी हार सामने दिखती है तो केंद्रीय जाँच ब्यूरो यानी कि सीबीआई, ईडी और चुनाव आयोग मदद के लिए हस्तक्षेप करते हैं। सीबीआई, ईडी और चुनाव आयोग को केंद्र का तोता बताते हुए उद्धव ठाकरे गुट के नेता संजय राउत ने तर्क दिया है कि वे उन राज्यों में सक्रिय हो जाते हैं जहां पर चुनाव हो रहे होते हैं, जहां बीजेपी को हार सामने दिख रही होती है, वहां पर केंद्रीय एजेंसियों को आगे कर दिया जाता है। भाजपा की बौखलाहट साफ तौर पर बता रही है कि भाजपा 24 का चुनाव भी हार रही है, पांच राज्यों में विधानसभा का चुनाव भी हार रही है, संजय राउत ने किया है दावा। दोस्तों, आप लोग संजय राउत के बयान से सहमत हैं या नहीं, अपनी राय भी कमेंट बॉक्स में हाँ या ना में बता सकते हैं कमेंट करके। एक और लेटेस्ट अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। तेईस साल पुराने केस में कांग्रेस के नेता सुरजेवाला के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी हुआ, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का प्रोटेक्शन मिला है। सुप्रीम कोर्ट ने 23 साल पुराने आपराधिक मामले में वाराणसी की सांसद विधायक अदालत के द्वारा जारी गैर जमानती वारंट से कांग्रेस के नेता रणदीप सिंह सुरजेवाला को यहां पर प्रोटेक्शन प्रदान कर दिया है, यानी कि अब सुप्रीम कोर्ट का संरक्षण मिल गया है सुरजेवाला को। CJI डीवाई चंद्रचूड़, न्यायमूर्ति जेबी पारदीवाला और न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा की पीठ ने गैर जमानती वारंट रद्द कराने के लिए सुरजेवाला को यहां पर पांच सप्ताह के भीतर विशेष न्यायाधीश सांसद विधायक वाराणसी की अदालत से संपर्क करने को कहा है। ये यहां पर दोस्तों पूरा मामला है। एक और अपडेट बताते चलें आप लोगों को। छत्तीसगढ़ में नजर आ रही है कांग्रेस पार्टी की एक तरफा लहर। जी हां दोस्तों, पहले चरण के चुनाव के बाद मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने किया है ऐसा दावा कि बीजेपी की नींद उड़ गई है। 20 में से 17 से अधिक सीटें कांग्रेस पार्टी पहले चरण में जीत रही है। भाजपा की बौखलाहट बता रही है कि पहले चरण के परिणाम का इन्हें पता चल गया है। छत्तीसगढ़ पहले चरण से ही कांग्रेसमय हो चुका है, कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है। ये यहाँ पर सीएम भूपेश बघेल ने बड़ा दावा किया है और कहा है कि 20 सीटों पर जो मतदान हुआ है पहले चरण के तहत में, उसमें यहाँ पर 17 से भी ज़्यादा सीटें कांग्रेस पार्टी जीत रही है, यानी कि क्लीन स्वीप कर रही है कांग्रेस पार्टी। अगर आप लोग भी सहमत हैं भूपेश बघेल के दावे से तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। ये यहाँ पर दोस्तों इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें थी, मुख्य समाचार थे दोस्तों जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा इन खबरों को, मुख्य समाचारों को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में। और चैनल पर न है तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।